सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत ज़्यादा बढ़िया होंगे। आप लोगों के प्यार और सपोर्ट से हम लोग भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा। और जैसा कि आपने आप थंबनेल में ही देख लिया होगा कि आज का क्या टॉपिक है, क्या है राहुल भाई क्या बताने वाला है। जैसा कि एक वीडियो में हमने बताया था कि जॉब है ऐप रियल है या फेक है, तब आप लोगों ने कुछ दिन के बाद उस वीडियो पे कमेंट कर दिया। वो वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स भी आया और आप लोगों ने कमेंट भी कर दिया कि ऐसा है राहुल भाई, आपने जॉब है के बारे में तो बता दिया, अब ये बताइए WorkIndia real है या फेक है, इस पर भी जेन्युइन मिलते हैं या फेक मिलते हैं। और एक लड़की इसी में से एक लड़की कमेंट की थी, तो ऐसा ऐप का नाम बताइए जिस पे 100% जेन्युइन जॉब मिले, ठीक है। सो उन्हीं सब के रिगार्डिंग में इस वीडियो को बनाने जा रहे हैं। अगर जो वीडियो देख करके अच्छा लगेगा लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं कुछ बताना चाहूँगा। अगर जो आप लोग हमारे व्लॉग्स वगैरह देखने में इंटरेस्टेड हो तो आप हमारे व्लॉग वाले चैनल पे पहुँच सकते हो, जिसका नाम है राहुल जयकर Lovestory. उस पर हमारी व्लॉग वगैरह शेयर होती है कि कैसे क्या है। मैं टू जेड व्लॉग का मतलब ही समझ गए होंगे, दिनचर्या डेली लाइफ पैरोडी की तरह हो गया। और अगर जो आप हमारे शॉर्ट्स वगैरह देखना चाहेंगे तो शॉर्ट्स वाले चैनल पर विजिट कीजिएगा, जिसका नाम है निशा जयकर Shorts. और अगर जो आप हमसे थोड़ी बहुत बात करना चाहेंगे तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर देना, उसके बाद मैसेज डाल देना कि राहुल भाई ऐसा है वैसा है। जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा, आपसे बात कर लूँगा। लेकिन हाँ, एक भाई ने आप ही में से कमेंट किया कि राहुल भाई आपने मुझे ब्लॉक कर दिया यार भाई, तो उसका रीज़न मैं बता देता हूँ। कमेंट किया जिन्होंने, आपको उनकी कहानी बता देता हूँ। देखो, मैं ब्लॉक करने का बहुत सारे रीज़न होते हैं भाई। जैसे कि मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो आप बात करने के बजाय बहुत सारे रील भेजने लगते हो, उसके बाद उल्टा मुझे ही सुनाने लगते हो कि राहुल भाई वीडियो में कहते हो आप रिप्लाई करोगे, रिप्लाई नहीं कर रहे हो यार, फास्टली रिप्लाई करो। राहुल भाई यही कहते हो, वीडियो में झूठ बोलते हो। तो भाई यहाँ फिर से जान लो, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, मैं सच बोल रहा हूँ। मुझे जब समय मिलेगा तभी मैं रिप्लाई करूँगा। ऐसा नहीं है कि मैं हमेशा रिप्लाई करता रहूँ। मैं भी जॉब करता हूँ मेरे प्यारे भाई, मैं फ्री में बैठा नहीं रहता हूँ कि मैं रिप्लाई ही सिर्फ करता रहूँ इंस्टाग्राम पे, क्या समझे। तो इसलिए हमारी भी लाइफ जर्नी है, जब जब मुझे टाइम मिलेगा तब तक मैं रिप्लाई करूँगा, ठीक है। ऐसा अगर भी आप चाहते हैं कि दिन भर आपको रिप्लाई करते रहे तो ठीक है, ऐसा करना, मेरी दिन भर की आप कमाई पेमेंट कर देना, सबसे बढ़िया बात है। हम आपसे दिन भर बात करते रहेंगे नहीं भाई। जब फ्री में कोई रिप्लाई कर रहा है तो फ्री में जब टाइम हमारे पास निकलेगी तभी ना भाई, हमारे भी लाइफ है, हमारी भी मतलब ज़िंदगी है एक भाई, तो हर चीज़ को हमें भी ना ध्यान देना होता है कि नहीं ब्रदर। आप लोग अपना मत रखिएगा क्या मैं सही किया हूँ या गलत किया हूँ, हद से ज़्यादा या तो सुनाया होगा या फिर वो मुझे रील वगैरह भेज करके डिस्टर्ब किया होगा, क्योंकि मैं लोगों को रिप्लाई देने के लिए टाइम निकालता हूँ, मतलब मुझे रील भेज दिया करते हैं देखने के लिए। हाँ, रील मैं देखूँगा, कुछ इन्फॉर्मेटिव हो वो, अगर जो आप जॉब वाले से आए हैं तो जॉब से इन्फॉर्मेटिव रील हो तो वो सब शेयर कीजिए, बिल्कुल देखेंगे, उस पर अपना मत रखेंगे वीडियो बना करके ऐसा। चलिए मुद्दे की बात करते हैं कि WorkIndia real है या फेक है। देखिए ब्रदर, सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे WorkIndia app के बारे में। WorkIndia है क्या? तो भाई वो ऑनलाइन जॉब फाइंडर ऐप है, उसके थ्रू आप जॉब वगैरह ढूंढ सकते हो। मतलब घर बैठे जॉब ढूंढना हो, घर बैठे पैसा कमाना हो, उसके थ्रू ढूंढ लेते हैं। जैसे कि बड़े बड़े शहर में आप लोग आते हैं, आपका कोई जान पहचान का इधर नहीं रहता होगा, ज़रूरी नहीं हर किसी का जान पहचान वाले रहे, तो वो लोग भी आते हैं बड़े बड़े शहर में, तो वो लोग जॉब कैसे ढूंढेंगे। तो ऐसे में बहुत सारे कंपनीज ने अपना अपना ऐप बना दिया, जैसे एक है WorkIndia.
तो WorkIndia आप डाउनलोड करते हैं प्ले स्टोर से, उस पर अपना प्रोफाइल वगैरह बनाते हैं, नंबर वगैरह मतलब डाल करके कि इसके थ्रू हमें जॉब मिलेगी। तो उस पर जॉब वगैरह के लिए कॉल वगैरह भी आने लगते हैं। जब घर बैठे आप जहाँ भी रहते हैं वहाँ का एड्रेस वगैरह डाल देते हैं, उसके बाद आपको कॉल आता है कि हाँ जी सर इधर आइए वैकेंसी, उधर आइए वैकेंसी। तो आप जाते हैं इंटरव्यू देने के लिए, तो फ्रॉड रहता है, ये जेन्युइन रहता है यहीं से। तो देखिए ब्रदर, अगर जो आप गए इंटरव्यू देने के लिए आपसे पैसे कौड़ी की मांग किया जा रहा है, वो 100% वो फेक है। चाहे एक भी रुपए कोई भी चीज़ के लिए मांग रहा हो, वो बिल्कुल फेक ही है। जेन्युइन कंपनी से एक अठन्नी भी नहीं मांगती है भाई। जो फेक रहते हैं वही पैसा वगैरह मांगता है। तो जो भी पैसा मांगे वो बिल्कुल फेक, एक रुपये ही क्यों ना हो। बहुत तरीके से ठगा ठगी होते हैं, वो भी मैं सबसे पहले समझा देता हूँ। जैसे बहुत जगह पे आपको कहेगा डीमेट अकाउंट खुलेगा या आपका या सैलरी अकाउंट खुलवाएंगे, या फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का चार्ज लगेगा, या फिर आपको कपड़ों जो मिलेगा ऑफिस की तरफ से जो कपड़ा आएगा उसका चार्ज लगेगा। बट ये सारे जो है रिफंडेबल है, मतलब आपकी सैलरी में इंक्लूड होकर के चली आएगी। जब सैलरी में चली ही आएगी तो आप हमसे पैसा क्यों ले रहे हैं? सीधी सी बात है मेरे भाई, जब वो लौट ही आएगा पैसा तो आप ले क्यों रहे हैं? जब आप अपना ही पैसा लगा रहे हो तो अभी क्यों ना लगाओ, बाद में लगाओ या अभी लगाओ, वो आप समझ सकते हो इस बात से कि वो फ्रॉड है या नहीं। तीसरी बात, आप जाते हो इंटरव्यू देने के लिए किसी और पोस्ट के लिए, इंटरव्यू होने लगता है कोई और पोस्ट के लिए। आप गए डेटा एंट्री का इंटरव्यू देने के लिए, वो आपको कहने लगे आपका जॉब जो है HDFC में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की लग जाएगी, या इसमें या उसमें कुछ भी हो जाए। मतलब आप गए किसी और पोस्ट के लिए और बात वहाँ किसी और पोस्ट पे होने लगे, वो भी फेक है। ये आप समझ सकते हो कि हम गए किस पोस्ट के लिए जॉब करने के लिए, वहाँ मिल रहा है किस पोस्ट पे जॉब, तो ये बिल्कुल फेक है मेरे भाई, ठीक है। उसके बाद आप उसी भी पोस्ट के लिए गए हैं पर इंटरव्यू भी आपका नहीं लिया, डायरेक्ट वो बताने लगा आपका ये चीज़ का चार्ज लगे, वो चीज़ का चार्ज लगे, वो भी फेक है, ठीक है। इंटरव्यू ना लेकर के बहुत सारी वो आपको ठगने के तरीका लाने लगे, मतलब घुमा फिरा करके बात को वो पैसे पे ही ला रहा है, तो बिल्कुल वो फेक है भाई। सरकारी उरकारी रहे तो माने थोड़ा बहुत घूस वूस दे करके हम लग रहे हैं, प्राइवेट में घूस तो एकदम नहीं चलता भाई, कब से चलने लगा घूस वगैरह, ठीक है। हाँ ये हो सकता है कि आपका रेफरेंस कोई हो, बोले कि हाँ भाई मैं तुम्हें यहाँ जॉब बता दूंगा, उसके लिए मैं पैसा लूँगा, वो हो सकता है। बट ऐप के थ्रू आप डायरेक्ट गए, वो आपसे पैसा मांगे तो वो बिल्कुल फेक है, ठीक है। तो ऐसा है, देखो हर एक ऐप पे जेन्युइन जॉब भी मिलती है और Fake job भी मिलती है, मतलब वो आप पे डिपेंड करता है कि आप कैसे उसको फाइंड आउट करते हो, ठीक है। अगर कोई पैसा मांग रहा है तो वो बिल्कुल फेक है, पैसा नहीं मांग रहा है ज़रूरी नहीं है वो भी जेन्युइन हो। बहुत कोई कंपनी क्या होता है पैसा तो नहीं मांगता है बट आपसे काम करवा के पैसा नहीं देता है। ऐसा किस में होता है तो वर्क फ्रॉम होम वगैरह में होता है कि आपकी जॉब लग जाती है, आपके थ्रू वो जो जो उसको होता है काम करवाना करवा लेता और पैसा नहीं देता। वर्क फ्रॉम में हुआ है एक दो का, जो कि ये मेरे को बताया और मैं भी जानता हूँ। एक मेरा दोस्त हरिद्वार से इधर करके जॉब कर रहा था नोएडा में, और उसके साथ ऐसा ही हुआ। बोला भैया यार वर्क फ्रॉम होम में कर रहा था और मेरे को पैसा भी नहीं मिला, क्योंकि बोला कि आप घर से भी कर सकते हैं। वैसे मैं हरिद्वार से तो नहीं पर नोएडा से ही कर रहा था, बट फिर भी मेरे को पैसा वैसा नहीं मिला, पता भी नहीं लगा कहाँ तक कंपनी का ऑफिस ऑफिस कहीं भी नहीं बुलाएगा भैया, ऐसा था। तो ऐसा भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि पैसा जो मांगे भाई फेक हो, लेकिन हाँ एक चीज़ तो 100% क्लियर है, जो पैसा मांगे वो फेक है और जो नहीं मांगे उसमें फेक भी और जेन्युइन भी है, ठीक है। तो जिसमें भी आप जॉब करते हैं, जैसे पैसा नहीं भी मांगा तो उसका एक प्रॉपर ऑफिस होनी चाहिए कि हाँ कल को हमारे साथ कुछ हो तो हम यहाँ आ सकते हैं। इनके साथ आप वर्क फ्रॉम होम कर रहे हो तो ऑफिस वर्क कर रहे हैं तब तो सामने है भाई ऑफिस, आपको तो सब कुछ दिख ही रहा है, ठीक है, ये हो सकती है भाई। लेकिन हाँ आप कहोगे कि 100% कोई भी ऐप फेक ही होता है तो ऐसा नहीं है, या 100% जेन्युइन है तो नहीं है। जो बहन आपने जो पूछा था सवाल उसका सुन लीजिए जवाब। हर एक ऐप पे फेक भी है, हर एक ऐप पे जेन्युइन भी है, ठीक है। बट वो आप पे डिपेंड करता है आप कैसे फाइंड आउट करते हो। कोई भी ऐप ऐसा नहीं है जिस पे 100% जेन्युइन ही मिले। हाँ कुछ ऐप्स है जिसमें थोड़ा कम है फेक, ऐसा कह सकता हूँ, बट 100% एकदम मतलब जेन्युइन मिले ऐसा कोई भी अभी तक तो फिलहाल ऐप नहीं आएगा तो ज़रूर बताएंगे। तो सोचिए ये सब आप लोगों को बता दें। सर देखना फेक वगैरह जो जॉब होगा उसमें बहुत ज़्यादा सैलरी दे देगी। जैसे आप टेलीकॉलिंग का जॉब कर रहे हो, ठीक है, तो टेलीकॉलिंग की जॉब क्या होती है, बेसिक जॉब देखा जाए, जैसे कि आप 10th पास हो तो 12 से 15 हज़ार होगा, 12th पास हो 13 से 15 हज़ार होगा, ग्रेजुएट हो तो वो भी 15 से 16 हज़ार तक होगी। फ्रेशर के लिए एक्सपीरियंस हो तो थोड़ा ज़्यादा मिलेगा, पर आपको सैलरी का है फ्रेशर ही हो, आप 10वां पास हो, आपकी सैलरी 22,000 रहेगी सर। कॉलिंग का जॉब है, बिल्कुल फेक है। सैलरी अगर जो हद से ज़्यादा दे रहा है वो फेक है, क्योंकि उसके बहाने वो चाह रहा है आपसे पैसा निकालने के लिए, ठीक है। आपको लगेगा हाँ इतना सैलरी वाली तो जॉब लगी जाएगी, पैसा दे देते हैं, तो ये भी फेक है मेरे भाई। इसको भी आपको फाइंड आउट करने पड़ेंगे अपना दिमाग लगा करके। हम बचना चाहते हैं फेक से तो जब भी जॉब हो नियर बाई वहीं जाया कीजिए इंटरव्यू वगैरह देने के लिए, वहाँ देखिए नियर बाई आपके रहे तब कोई दिक्कत नहीं। हाँ जब भी जाए इंटरव्यू देने के लिए मेट्रो के भी नियर बाई हो, ठीक है, ऐसा नहीं कि साइड इलाका में हो। बहुत सारे के साथ साइड इलाका में बुला करके छीना चोरी भी किया है। और जब भी इंटरव्यू देने जाओ ज़्यादा पैसा वैसा बढ़िया मोबाइल वगैरह नहीं ले जाओ, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वगैरह भी नहीं ले जाओ, ठीक है। बहुत सारे कंपनी कह देगा सर आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर के आइएगा जिसका यहाँ वेरिफिकेशन वगैरह होगा। भाई आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की क्या ज़रूरत है, उसमें जो आईडी नंबर लिखा रहता है वही ना, जैसे आधार की ज़रूरत पड़े तो उसमें आधार नंबर की ना आपको ज़रूरत है, हम फोटोकॉपी ले जाए, ओरिजिनल है कि नहीं, सीधी सी बात है। ओरिजिनल बिल्कुल भी मांगे समझ लीजिए फेक ही है, ओरिजिनल क्या करेगा भाई। हम तो कहीं जॉब लगते हैं गवर्नमेंट में, उसमें भी ओरिजिनल नहीं लेता है, समझ रहे नहीं इस बात को। तो ओरिजिनल मांगे तो फेक है, आपको ये सब पहचानना पड़ेगा कि कैसे क्या है, ठीक है। लेकिन हाँ इस वीडियो में मैं ये बताना चाह रहा था, अब मुद्दे की बात करते हैं तो हर एक ऐप फेक भी है तो हर एक ऐप जेन्युइन भी है, वो आप पे डिपेंड करता है आप कैसे फाइंड आउट करते हो, ठीक है। और बाकी चलिए इस वीडियो को यहीं रोकना चाहेंगे, देख करके कैसा लगा बताइए, अच्छा लगा होगा तो लाइक करिएगा, और अच्छा लगा होगा तो कमेंट करिएगा, और अच्छा लगा होगा तो शेयर करिएगा, और अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा, ठीक है। और हाँ कुछ वैकेंसीज अभी हमारे नज़र में खाली है। वेल नेक्स्ट कंपनी का नाम है, लोकेशन मैं बता दिया हूँ, दिल्ली रमेश नगर, कॉलिंग का ही जॉब है, करना होगा तो बताना, जेन्युइन जॉब है, कोई फेक वेक नहीं है, हम उसका रेफरेंस बनेंगे, अगर जो करना होगा तो बता देना, ठीक है। और सैलरी 12 से 18 हज़ार के बीच है, बाकी डिपेंड करता है आपके इंटरव्यू पे, ठीक है। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों। इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर लेना जॉब करने के लिए, ठीक है।